काफ़ी टाइम बाद वीडियो शूट कर रहा हूँ, लेकिन देखो यार सब्सक्राइबर एक भी कम नहीं हुआ है इतने दिन में यार। इसे कहते हैं भाइयों का प्यार। किस्सी कर दूँ आपको एक, किस्सी कर दूँ भाई। अब सुनो रीज़न क्या था, मेरी एग्जाम चल रही थी। ओके, जब मैं एग्जाम दे के घर लौटा, मेरी आ, ये बारह तारीख को एग्जाम हो गई थी। जब मैं घर लौटा तो मैंने सिस्टम ऑन किया दूसरे दिन, तो यार सिस्टम ऑन नहीं हो रहा था और इसका जो मदरबोर्ड है वो क्रैश हो चुका था। तो मैंने इसका मदरबोर्ड अभी रिसेंट दूसरा डलवाया है और चीज़ें थोड़ी सी और अपग्रेड करवाई है, इसमें थोड़ा और टाइम लग गया, लेकिन अब टेंशन मत लो, अब वीडियोज़ आएंगे और अब इतना गैप आपको देखने को नहीं मिलेगा मेरे भाई, आपको मिलेगा तो जस्ट एक या दो दिन का गैप होगा। सो यार बात करते हैं इस वीडियो के अंदर हम लोग क्या बिल्ड करने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर हम लोग बिल्ड करने वाले हैं एक सिंपल सी application H T M L, C S S और JavaScript के अंदर। हाँ जी, तो क्या एक video to audio converter application, ठीक है, एक वीडियो को इनपुट लेगी, उसको आउटपुट के अंदर वो क्या करेगी, ऑडियो को निकाल देगी। अब ये किस तरीके से बनाई जाएगी वो सब हम लोग स्क्रीन पे देखेंगे। इस वीडियो के अंदर आपके लिए एक टास्क भी मैंने रखा है, ओके, आपको उसको सोल्व भी करना है मेरे भाई, और करना है, देखना है कि आपसे होता है कि नहीं होता है। अगर नहीं हुआ तो डोंट वरी यार, मुझे कमेंट कर देना, आपका भाई आपके लिए एक वीडियो उस पर और निकाल देगा, लेकिन प्रैक्टिस आपको करना है, ठीक है, प्रैक्टिस करना है। ओके
ऑलराइट, सो जो चीज़ हम लोग बिल्ड करने वाले हैं उसका demo देखते हैं पहले। तो भाई अपनी जो ऐप है वो फर्स्ट टाइम कुछ इस तरीके से दिखाई देगी, स्क्रीन पे आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। video to M P three यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे एक सिंपल चूज फाइल का बटन है। अब जैसे मैं एक फाइल यहाँ पे चूज करता हूँ, ध्यान से देखो, मैंने एक फाइल चूज करी, मैंने एक वीडियो चूज करा, यहाँ पे वीडियो का नेम आ चुका है, ठीक है। अब जैसे मैं कन्वर्ट वाले बटन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आप लोग देखो दो बटन और आपको दिखाई दे रहे हैं, मतलब कन्वर्ट हो चुका है तभी वो दो बटन आपको और दिखाई दे रहे हैं। बोल रहा है प्ले करो या फिर डाउनलोड करो। जैसे मैं यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ तो मैं इसको डाउनलोड कर सकता हूँ, इसको मैं डाउनलोड कर सकता हूँ M P three format sound में, ठीक है, बढ़िया। अगर मैं प्ले करता हूँ, <laughs> बढ़िया बढ़िया बढ़िया, नाइस। तो ये ऐप है अपनी, ये ऐप है। तो हम इसको किस तरीके से बिल्ड कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल है, बिगिनर के लिए तो ये मान लो बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन होने वाली है और काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस होने वाली है। तो मैं क्या करूँगा, इसको बनाना स्टार्ट करते हैं यार। अब जल्दी से इसको यहाँ से क्लोज कर देते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर चलूँगा और देखो वाई टी वेबसाइट्स करके एक फोल्डर है जिसके अंदर एक चीज़ पहले से बनी पड़ी है, ये भी आपके लिए ही है, जल्दी ही आने वाली है। एक सिंपल सा फोल्डर और बनाता हूँ मैं, ठीक है। मैं क्या लिखता हूँ, video to audio, ठीक है, और कन्वर्टर, कन्वर्टर एप्लीकेशन, ठीक है, बढ़िया, ओके। इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, अपना जो वी एस कोड है वो ओपन कर लेता हूँ भाई। ओके नाइस। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे तीन फाइल क्रिएट करता हूँ, index dot H T M L की, स्टाइल की और सिंपल सी JavaScript की फाइल। ओके, अब मैं यहाँ पे क्लिक करके क्रिएट कर सकता हूँ। एक काम करता हूँ, मैं इसको ओपन करता हूँ, ओके, अब आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखो इसके अंदर इस वाले आइकन पे जैसे आप लोग क्लिक करोगे डब्बा ओपन होता है, आपको बोलता है कि भाई अपनी फाइल का नाम डालो। मैं बोलता हूँ सिंपल इंडेक्स डॉट HTML। हाँ ये लो, ये लो, अपनी फाइल यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है, देखो आप लोग हो चुकी है, बढ़िया। एक सिंपल सी हम लोग स्टाइल डॉट CSS की फाइल क्रिएट करते हैं तो ये भी हो चुकी है। एक सिंपल सी script S C R I P T okay dot J S नाम से हम लोग एक फाइल और क्रिएट करते हैं। तीनों फाइल अपनी यहाँ पर क्रिएट हो चुकी हैं। ओके नाइस, बढ़िया, ठीक है। HTML पे चलते हैं, बॉल प्लेट कोड टाइप करते हैं। ये बॉल प्लेट कोड क्या होता है, देखो यार कुछ ऐसा कोड जो मुझे लिखना पड़ता है लेकिन वी एस कोड मुझे वो कोड दे ही देता है, लिखना मुझे पड़ता है, बहुत थोड़ा लंबा कोड होता है, इतना लंबा भी नहीं होता है, लेकिन वी एस कोड मेरे लिए वो काम कर देता है, तो मैं उस चीज़ को क्यों लिखूं, उसको हम लोग बॉल प्लेट कोड बोलते हैं। अच्छा मतलब कैसे आएगा, आपको लिखना सिंपली HTML और ये जो सेकंड ऑप्शन मिल रहा है HTML फाइव, एंटर मारो, ये देखो ये कंप्लीट कोड यहाँ पर आ चुका है, आ चुका है ना। हाँ, तो ये कोड होता है बॉल प्लेट कोड HTML का। ओके ओके, एक तरीका और है इसको लेके आने का, शिफ्ट एंड एक्सक्लेमेशन मार्क अपने कीबोर्ड में एंटर करो, ये एंटर मारो तो भी आ चुका भाई। कैसे भी कर लो, डिपेंड यू, आपको कैसे करना है, दोनों तरीके सही है, ठीक है। टाइटल, टाइटल लिख लो, टाइटल क्या है, टाइटल अपना है भाई video to video to audio, audio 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 converter, converter app. Okay बढ़िया। हम लोग क्या करते हैं, पहला काम अपनी स्टाइल को लिंक करते हैं, मतलब इंडेक्स डॉट HTML को बताना तो पड़ेगा ना कि भाई हाँ एक स्टाइल की फाइल भी है, उसको भी यार यूज़ करो आप लोग। By the way index dot HTML run होगी तो अपने को स्टाइल को भी लिंक करना है, स्क्रिप्ट को भी लिंक करना है। तो कैसे करते हैं, सबसे पहले स्टाइल देखो, आपको यहाँ पे लिखना है हेड के अंदर आके लिंक, लिंक देखो ऑटोमेटिक यहाँ पे बोल रहा है CSS। हाँ यहाँ पर आपको इसका एक्चुअल पाथ देना है, तो पाथ अपना क्या है, स्टाइल डॉट CSS जो रूट पे है। अगर किसी फोल्डर के अंदर होती तो आप लोग फोल्डर का नाम और फिर स्लैश फिर फाइल का नाम रखते, लेकिन ऐसे भी ठीक है, फोल्डर के अंदर नहीं रखते हैं हम लोग, डायरेक्टली ऐसे ही करते हैं। ओके मैं क्या करता हूँ, डायरेक्टली एक कंटेनर बनाता हूँ भाई साहब, एक डिव बनाता हूँ कंटेनर, और इसके अंदर मैं क्या बनाता हूँ, एक इनपुट कंट्रोल्स करके और डिव बनाता हूँ। कुल मिला के मैंने अभी तक दो काम करे हैं, एक तो मैंने स्टाइल को लिंक करा, एक तो मैंने स्टाइल को लिंक करा, और दूसरी चीज़ मैंने क्या करी, दूसरी चीज़ मैंने यहाँ पे दो डिव बनाए हैं, ठीक है। एक डिव के अंदर एक और डिव है, इसके अंदर मैं एक लेबल डिफाइन करता हूँ, मैंने क्यों करा है अभी आपको पता चलेगा, अभी पता चलेगा। और एक मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर इसमें बोलता हूँ मैं, इसके अंदर बोलता हूँ मैं चूज, चूज, एक काम करते हैं, योर वीडियो, दैट्स इट, मैंने ये बोल दिया। हाँ अब, अब एक काम और करते हैं, इसके अंदर मैं एक इनपुट लेता हूँ, इनपुट लेता हूँ जो किसको एक्सेप्ट करेगा, जो सिंपली फाइल को एक्सेप्ट करेगा। ओके इनपुट टाइप फाइल। हाँ अब, अब सिंपल सी बात यह है कि भाई इस कोड को अगर मैं रन करूँ, दिखाता हूँ मैं आपको, दिखाता हूँ, दिखाता हूँ, जाओ, हो जाओ हो जाओ भाई, हो जाओ यार, हो जाओ। ये क्या हो चुका है, ये देखो, choose your video, that's it. हाँ, तो ये अब किसको एक्सेप्ट करेगा, ये ओनली वीडियो को एक्सेप्ट करेगा, लेकिन बताना पड़ेगा कि भाई वीडियो को एक्सेप्ट करना है। ये तो बहुत सारी कोई भी फाइल इसमें डाल सकते हो, अभी के लिए अब डिफॉल्ट है ये। देखो किसी भी इमेज, कोई भी इमेज, कोई भी पीडीएफ, वो सब आप लोग इसमें डाल सकते हो। लेकिन मैं क्या करूँगा, मैं बोलूँगा कि ये जो इनपुट है ये एक्सेप्ट करे, तो एक्सेप्ट एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करो। ओके, तो उसके अंदर क्या लिखना है, वीडियो को ही आप लोग लो, और वीडियो का फॉर्मेट कोई भी हो सकता है। ये जो स्लैश स्टार मैंने लगाया है इसका मतलब ये है कि कोई भी फॉर्मेट हो सकता है भाई साहब वीडियो का। ओके, सेव करते हैं, देखते हैं। इस बार आपको कोई इमेज, पीडीएफ, कोई दूसरी चीज़ आपको नहीं दिखाई देगी, आपको ओनली वीडियोज़ दिखाई देंगे। देखो ये सारे वीडियो है, ठीक है, बढ़िया, नाइस। अब, अब एक काम ये करते हैं कि यहाँ पे जो आईडी है, यहाँ पर जो आईडी है इसमें डालते हैं वीडियो। ध्यान से देखना, यहाँ पे मैंने डाल दिया वीडियो, और ये जो आईडी की वैल्यू वीडियो मैंने यहाँ पे डाली है, यही सेम वैल्यू मैं इस फॉर कीवर्ड के अंदर नहीं, कीवर्ड नहीं, एट्रीब्यूट के अंदर मैं इसमें डालता हूँ। ओके, हाँ, अब देखो आप लोग, अब इससे क्या होता है, अब इससे क्या होता है, मुझे एक, एक बार रन करना पड़ेगा इसको। देखो अब जैसे मैं इस टेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो भी डायरेक्टली ये टारगेट होगा। ये देखो, ये देखो हो रहा है, बढ़िया, नाइस। तो अब क्या करते हैं, अब एक काम करते हैं, जो इनपुट है इसको हाइड कर देते हैं। अपना काम तो हो ही रहा है, अपना काम तो हो रहा है, तो इसको हम लोग हाइड कर देते हैं। जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो काम तो अपना बन रहा है, ये देखो आप लोग, ठीक है, अपना काम यहाँ पे भाई साहब बन चुका है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, यहाँ पर आके सिंपल सा बटन क्रिएट करते हैं, जिसकी क्लास डालते हैं कन्वर्ट, और इसका नाम भी कन्वर्ट। ओके, बढ़िया, ठीक है। एक सिंपल सा पी लेते हैं जिसमें हम लोग क्लास का वीडियो, जो भी वीडियो का नेम है जो आपने चूज करा है उसका नाम क्या है। लेट्स सी, मैं वीडियो नेम यहाँ पे डालता हूँ कोई भी demo dot M P four, simple. तो ये चीज़ आपको दिखाई देगी, ये चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देगी, देखो, ठीक है। इस पर क्लिक करके आप लोग डायरेक्टली कन्वर्ट कर पाओगे। ओके ओके, और एक काम और करता हूँ मैं, एक काम और करता हूँ मैं, यहाँ पर एक कुछ भी प्ले डाउनलोड, कुछ भी एक सिंपल सी क्लास में यहाँ पे आ, बना रहा हूँ डाउनलोड, ठीक है। और मैं क्या बोलता हूँ, मैं बोलता हूँ कि इसके अंदर दो बटन होंगे भाई, इसके अंदर दो बटन होंगे, ठीक है। पहला बटन होगा वो प्ले का होगा, ठीक है, जिसकी क्लास भी हम लोग क्या बोलेंगे, प्ले ही है, बढ़िया, ठीक है। और उसके बाद मैं क्या बोलूँगा, एक बटन होगा और वो बटन आ, होगा बेसिकली डाउनलोड का, और जिसकी क्लास भी मैं क्या बोलूँगा, डाउनलोड ही होगी, फाउनलोड नहीं, डाउनलोड। ओके नाइस, बढ़िया। तो प्ले डाउनलोड, ठीक है। स्टाइल थोड़ी इसको देते हैं, तो मैं यहाँ पे style dot C S S पे आता हूँ। CSS जैसे मैंने टाइप करा, कुछ कोड मेरे पास यहाँ पे आ चुका, आपके में नहीं आया भाई, मेरे में नहीं आया। आपने CSS टाइप करा, इतना कोड कैसे आया, मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखो मैंने यहाँ पे वी एस कोड के अंदर ऐसा मान लो उसकी बॉल प्लेट कोड ऐड कर रखी है, बना रखा है मैंने। अच्छा बना सकते हैं, हाँ बिल्कुल बना सकते हो। कैसे बनेगा, आपको सिंपली ये सेटिंग्स पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है यूजर स्निपेट्स, ध्यान से देख लो यूजर स्निपेट्स, इस पर क्लिक करना है। ये डब्बा ऊपर ऊपर होता है, आपको इसके अंदर सर्च करना CSS, इंटर मारो, ठीक है।
आपका ये फाइल ओपन होगी तो इसमें कुछ आपका कोड यहाँ पे कमेंट हुआ हुआ मिलेगा आपको, आपको उसको अनकमेंट करना है और ये जो कोड मैंने यहाँ पे बोल रखा है ऐसा आपको डाल देना है। मैंने क्या बोला, मैंने बोला प्रीफिक्स के अंदर CSS जैसे मैं टाइप करूँ, मतलब जैसे ही मैं CSS टाइप करूँ तो ये कोड मुझे दे दो यार, ये कोड मुझे दे दो यार, ठीक है। तो इतना मैंने बोल रखा और वैसा ये कर रहा है अपने लिए, ठीक है, बढ़िया, नाइस। अब क्या करते हैं, लिखते हैं बॉडी की जो विड्थ है वो विड्थ, विड्थ हंड्रेड परसेंट, बॉडी की जो चौड़ाई है वो हंड्रेड परसेंट और जो हाइट है वो हम लोग करते हैं हंड्रेड व्यू पोर्ट हाइट, बढ़िया। और बैकग्राउंड का कलर हम लोग ट्रिपल जीरो करते हैं ताकि आंखें खराब ना हो। तो ये देखो यार, ये देखो, बढ़िया। और एक काम और करते हैं, जितने भी टेक्स्ट हैं उनका कलर हम लोग यहाँ पर वाइट करते हैं, ओके। तो आप यहाँ पे देखो जितने भी टेक्स्ट हैं उनका सारों का कलर यहाँ पे वाइट हो चुका है, सही लग रहा है, बढ़िया लग रहा है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले ये जो कंटेनर है इसकी विड्थ को मैं सौ परसेंट करूँगा और मैं जो इसकी हाइट है उसको सौ परसेंट करूँगा, ठीक है। अब इसके अंदर जो भी कंटेंट होगा वो डिस्प्ले फ्लेक्स होगा, जस्टिफाई कंटेंट मैं सेंटर करूँगा, अलाइन आइटम्स मैं सेंटर करूँगा। क्या मिला अपने को, अपने को चीज़ें एक के बाद एक मिल रही है। मैं चाहता हूँ एक के नीचे एक मिले, एक के बाद एक नहीं, एक के नीचे एक मिले। उसके लिए आपको सिंपल लिखना फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम, ये प्रॉपर्टी। तो इससे ये चीज़ इस तरीके से आपको देखने को मिलेंगी। नाइस, बढ़िया, ठीक है। अब, अब एक काम और करते हैं, हमने एक ये इसमें हेडिंग नहीं डाली, तो मैं एक सिंपल सी हेडिंग यहाँ पे प्रोवाइड करना चाहता हूँ। मैं बोलता हूँ H one video and to audio converter app, okay okay nice, बढ़िया। और ये एक बेसिकली हेडिंग है, तो मैं यहाँ पे इसको एक क्लास प्रोवाइड करता हूँ हेडिंग, नाइस। और इस हेडिंग को मैं सिंपल कॉपी करता हूँ और यहाँ पर कुछ CSS इसकी ऐड करते हैं। लेट्स सी फॉन्ट की size, font size, font size कितनी, फॉन्ट साइज मैं यहाँ पे इसको करता हूँ four point five rem, okay okay okay, कमी ही है, कमी ही है, कमी ही है क्या ये, लेट्स सी मैं इसको थोड़ा ज़्यादा करता हूँ यार, ये तो बहुत कम है, नाइन पॉइंट फाइव रैम, नहीं ये बेसिकली टारगेट ही नहीं हुई, ये बेसिकली टारगेट ही नहीं हुई। तो मुझे H E A D I N G, ठीक है, ये तो ये देखो हो चुकी है, बढ़िया। उसके बाद में मैं क्या करूँगा, इसको आ, इसका जो फॉन्ट का फैमिली है, फॉन्ट फैमिली वो मैं यहाँ पे एरियल कर दूंगा और इसका जो फॉन्ट वेट है वो मैं यहाँ पर लाइटर कर दूंगा, ठीक है, ओके ओके नाइस। और एक काम और करेंगे, इसको कट करके यहाँ पर अप्लाई करेंगे, सभी जगह है ये चीज़ अप्लाई होनी चाहिए, बढ़िया है और सही लग रहा है। इसको हंड्रेड पे करते हैं, ठीक है, नाइस। उसके बाद में क्या करते हैं, ये जो अपना इनपुट कंट्रोल है, इस इनपुट कंट्रोल पे हम लोग चलते हैं ओके, यहाँ पर जो इनपुट कंट्रोल है, सबसे पहले तो हम लोग इसको मार्जिन टॉप से एंड टॉप से बेसिकली हम लोग करते हैं फोर्टी फाइव पिक्सल एंड हम लोग इसको करते हैं राइट से ज़ीरो, बॉटम से करते हैं इसको basically twenty pixel and and zero left से। तो ये देखो थोड़ा ऊपर यहाँ पे स्पेसेस में आपको देखने को मिलता है। नाइस। अब अब हम लोग ऐसा करते हैं कि जो भी इसके अंदर लेबल है, जो भी इसके अंदर लेबल है, इसकी विड्थ को मैं कितना करता हूँ, इसकी विड्थ को करता हूँ मैं एक काम करता हूँ, इसकी विड्थ को करता हूँ, जैसे मान लो कि मैंने ट्वेंटी टू परसेंट करा, ठीक है, और यहाँ पर मैंने क्या ऐड करा, एक बैकग्राउंड का कलर रेड ऐड कर दिया, लेट्स सी। तो यहाँ पर आपको रेड कलर दिखाई दे रहा है। तो अब आपको सिंपली करना क्या है, जैसे मैं इसको हंड्रेड परसेंट करूँगा तो ये होगा क्या, लेट्स सी, मैं आपको दिखाता हूँ बैकग्राउंड कलर इसका ग्रीन करके क्या होता है। ये देखो नहीं हो रहा है, ये पूरा हंड्रेड परसेंट कर दिया बट ये हो नहीं रहा है। तो आपको सिंपल ऊपर चल के एक प्रॉपर्टी ऐड करनी है डिस्प्ले फ्लेक्स। हाँ जी, ये अब अब हो जाएगा, अब हो जाएगा। नाइस, बढ़िया, नाइस। अब क्या करना है, अब सिंपल ऐसा करना है, यहाँ पर चलना, लिखना है डिस्प्ले फ्लेक्स और जस्टिफाई कंटेंट आपको लिखना है सिंपली सेंटर और आपको अलाइन आइटम सेंटर लिखना है, इससे ये होगा, ठीक है। और एक काम और करते हैं, एक काम और करते हैं, यहाँ पे सिंपली सेवेंटी परसेंट ऐड करते हैं, ओके। और इसकी जो कुछ हाइट है वो भी प्रोवाइड करते हैं, let's see five five fifty five pixel, okay. और इसका जो बॉर्डर का रेडियस है वो हम लोग ऐड करते हैं फोर्टी पिक्सल। तो यहाँ पे देखो बॉर्डर का रेडियस मैंने फोर्टी पिक्सल ऐड करा है और इसको मैं थोड़ा ज़्यादा करता हूँ, लेट्स सी सिक्सटी पिक्सल ऐड करता हूँ और इस रेड कलर को मैं हटाता हूँ, ओके, बढ़िया। हम्म, उसके बाद में मैं यहाँ पर कर्सर पॉइंटर ऐड करता हूँ, ठीक है। अब जैसे मैं यहाँ पे लेबल पे होवर करता हूँ, लेबल पे जैसे मैं होवर करता हूँ तो क्या होना चाहिए, तो सिंपल कुछ नहीं, आप स्केल ऐड कर दो, मतलब थोड़ा सा इफेक्ट ऐसा लगे कि हाँ भाई इस पे इफेक्ट भी कुछ ना कुछ दे रखा है। तो मैं ट्रांजेक्शन ड्यूरेशन इसमें simple two hundred M S milli second यहाँ पे प्रोवाइड करता हूँ, बढ़िया। और सिंपल सी हम लोग इसमें ओपेसिटी के साथ भी डील करते हैं, let's see point nine, okay. हाँ यार अब ठीक लग रहा है, अब ठीक लग रहा है, अब ठीक लग रहा है। मैं इसको थोड़ा और फास्ट बना सकता था, बढ़िया, अब ठीक है। आप इसमें कुछ आइकन वाइकन भी ऐड कर सकते हो, फॉन्ट ऑसम वगैरह यूज़ करके बहुत अच्छा सा बना सकते थे इसको, ठीक है। उसके बाद में क्या, उसके बाद में हम लोग यहाँ पर चलें तो इसमें इसका वीडियो नेम है, है भाई वीडियो नेम भी, तो इसको भी हम लोग थोड़ा सा ठीक करते हैं। लेट्स सी मार्जिन बॉटम से मैं इसको करता हूँ टेन पिक्सल, थोड़ा सा गैप इसमें देना है अपने को, और ठीक है। अब जो अपना कन्वर्ट का बटन है उसको हम लोग थोड़ा कर लेते हैं। अगर आपको पर्टिकुलर JavaScript का ही पार्ट देखना है तो उसके भी मैं टाइमलाइन नीचे प्रोवाइड करा दूंगा, देख लेना, ठीक है। ओके, मैं बोलता हूँ पैडिंग, पैडिंग कितना, टेन, नहीं नहीं नहीं, नहीं टेन नहीं, basically thirteen pixel top and bottom and कितना? 19 pixel left and right. Okay, इसको थोड़ा ज़्यादा करते हैं, let's see two nine twenty nine pixel. Okay, और उसके बाद में उसका थोड़ा मार्जिन बॉटम से भी हम लोग उसको प्रोवाइड करते हैं, लेट्स सी 15 पिक्सल। तो यहाँ पर आप लोग देखो ये भी आ चुका है। और कर्सर यहाँ पर हम लोग पॉइंटर भी ऐड करते हैं, तो कर्सर हमने यहाँ पे पॉइंटर भी ऐड कर दिया। ठीक है भाई, बढ़िया लग रहा है, सही लग रहा है। अब जो भी अपना है, अब जो यहाँ पे प्ले एंड डाउनलोड का बटन है इसको थोड़ा सा स्टाइल कर लेते हैं, ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। तो जो प्ले डाउनलोड है इसके अंदर जो बटन्स हैं, मैं क्या करूँगा, सबसे पहले इसके अंदर आके पैडिंग इसमें ऐड करता हूँ। और मैं यहाँ पे बोलता हूँ भाई साहब कि जो पैडिंग होगी वो होगी 11 पिक्सल टॉप एंड बॉटम से and and 25 pixel left and right से। हाँ, तो अब ठीक है, प्ले एंड डाउनलोड का बटन है। देखो यूआई का पार्ट नहीं है, यूआई का वीडियो नहीं है ये, बेसिकली मेन फंक्शनलिटी पे ध्यान दिया जाएगा इसके अंदर, ठीक है। और ये डिज़ाइन तो आप लोग कैसे भी बना सकते हो अभी। तो अब क्या करते हैं, देखो सबसे पहले मैं काम करता हूँ, मैं काम करता हूँ अपनी JavaScript को इसके अंदर सबसे पहले तो लिंक करता हूँ। तो मैं बोलता हूँ यहाँ पे स्क्रिप्ट सोर्स और स्क्रिप्ट डॉट जेएस की एक फाइल है उसको लिंक कर लो, ठीक है, ओके। मैं क्या बोलता हूँ, एक सिंपल सा कंसोल डॉट लॉग करो और बोलो जय श्री राम। हाँ, जय Shri Ram. Control shift I press करते हैं और यहाँ पर देखो जय श्री राम, बढ़िया, नाइस नाइस। तो मैं एक सिंपल सा काम करता हूँ। सबसे पहले मुझे क्या चाहिए, सबसे पहले मुझे एक काम तो ये करना है, ये चीज़ें मुझे अभी के लिए नहीं दिखानी है, नीचे वाली मुझे वीडियो नेम, कन्वर्ट और प्ले डाउनलोड, ये दो तीन चीज़ें मुझे अभी के लिए नहीं दिखानी है। तो डिस्प्ले नन कर दो भाई, एक बार आप लोग डिस्प्ले नन कर दो, एक बार आप लोग डिस्प्ले नन कर दो। तो डिस्प्ले नन कर दो और उसके बाद में आप इसको भी डिस्प्ले नन कर दो। उसके बाद में आप इस प्ले डाउनलोड को भी क्या कर दो, डिस्प्ले सब ग्रिड नहीं करना था, सब ग्रिड नहीं करना था, डिस्प्ले नन कर दो, बढ़िया। तो अभी के लिए आपको सिंपल चूज और वीडियो का एक बटन दिखाई दे रहा है, ओके। अब मैं क्या करूंगा, सबसे पहले इसके अंदर आके ध्यान से देखो, लेट्स सी, लेट्स सी, अगर मैं, अगर मैं, अगर मैं ये जो इनपुट कंट्रोल, ये जो इनपुट है इसको सबसे पहले टारगेट करूँ, इसको मैं कोई आईडी दे सकता हूँ, कुछ भी दे सकता हूँ। तो मान लो एक आईडी है इसके पास वीडियो करके, ये देखो आप लोग वीडियो करके इसके पास एक आईडी है, उसको मैं सबसे पहले गेट करता हूँ JavaScript के अंदर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ सिंपली लेट वीडियो इनपुट, एक वेरिएबल बनाया मैंने, input equals to document dot get element by ID और वीडियो। हाँ, अब क्या करना है, अब यहाँ पे बोलना है आपको कि ये वीडियो इनपुट क्या है, वो वीडियो टैग है जिसको मैंने प्रॉपर टारगेट करा है। मैं इस पर सिंपल सा बोलता हूँ एक इवेंट लिसनर और मैं बोलता हूँ चेंज। क्या बोलता हूँ मैं, चेंज बोलते C H A N G spelling यार मिस्टेक हो रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। देखो ध्यान से देखो, यहाँ पर मैं एक सिंपल सा पैरामीटर सेट करा मैंने ई, और मैं यहाँ पे आपको कंसोल डॉट लॉग ई करके दिखाता हूँ। देखो ध्यान से देखना, कंसोल में देखना, मैंने चूज और वीडियो पे क्लिक करा और मैंने एक पर्टिकुलर कोई वीडियो पिकअप करा, तो आप यहाँ पे देखो कंसोल के अंदर आपको एक चीज़ मिल रही है, इवेंट, और इस इवेंट के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर मैं टारगेट पे जाऊँ, देखो ध्यान से, अगर मैं टारगेट पे जाऊँ तो इसके अंदर आपको मिलेगी फाइल्स। क्या मिलेगी? फाइल्स। थोड़ा नीचे स्क्रॉल करो, आपको यहाँ पे मिलेगी, देखो ध्यान से, फाइल्स फाइल्स फाइल्स। तो ये देखो यहाँ पे फाइल्स है। अब इस फाइल्स पे मैं जैसे चलता हूँ, यहाँ पे देखो जीरो इंडेक्स पे हम इसको थोड़ा एक्सपेंड करते हैं, तो इसमें देखो उसका नेम है, उसकी साइज़ है, टाइप है, बस बहुत सारी चीज़ें हैं, है ना। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम सबसे पहले जाते हैं ई डॉट टारगेट पे, ओके। उसके बाद में हम लोग चलते हैं सिंपली फाइल्स पे और उस पर चलते हैं जीरो इंडेक्स पे। तो यार कोई बड़ी चीज़ नहीं है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, अपने को जो मिलना है वो मिलेगा। देखो अगर मैंने एक वीडियो चूज़ करा है, देखो वीडियो का नेम, लास्ट मॉडिफाइड, बहुत सारी चीज़ें अपने को यहाँ पे मिल रही हैं। अब अगर मैं इसको एक वेरिएबल में स्टोर कर दूँ इतना, तो काम आएगी ना ये चीज़। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिख देता हूँ simply let video file, okay, equals to that's it, ठीक है, नाइस। इफ अगर, अगर यहाँ पर मैं सिंपल से कंडीशन बोलता हूँ वीडियो फाइल नहीं है, अगर वीडियो फाइल नहीं मिली तो एक सिंपल सा मैं बोल दूंगा please choose video file, please choose video file, कुछ भी। तो मैंने यहाँ पे बोल दिया video file, okay that's it. अगर है, अगर है तो, तो सिंपल हम लोग ऐसा बोलेंगे कि देखो यार अगर है तो सबसे पहले तो वो कन्वर्ट वाला बटन दिखाओ, वो कन्वर्ट वाला बटन दिखाओ। तो कन्वर्ट वाला बटन दिखाओ, तो कन्वर्ट क्या है, लेट एक सिंपल सा आपको पता है कन्वर्ट करके हमने एक बटन बना रखा है, कन्वर्ट बीटीएन करते हैं, लिखते हैं सिंपली डॉक्यूमेंट डॉट, वो क्लास है एक, आपको पता ही होगा, तो डॉट कन्वर्ट मैं यहाँ पे कर देता हूँ। नाइस, बढ़िया। अब जो कन्वर्ट बटन है यहाँ पर मैं चलता हूँ कन्वर्ट बटन की स्टाइल हम लोग क्या करते हैं, डिस्प्ले इक्वल्स टू, और हम लोग यहाँ पर ब्लॉक करते हैं। हाँ हम इसको देखो ध्यान से, ध्यान से देखना। अगर इस पर मैं क्लिक करता हूँ और मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर इस पर चलता हूँ, ये देखो आप लोग कन्वर्ट का बटन आपको दिखाई दे रहा है। मैं चाहता हूँ कि उसका नेम भी मुझे दिखाई दे, जो वीडियो मैंने अभी अभी जस्ट इनपुट में दिया है, ठीक है, फाइल के अंदर मैंने स्टोर करा है, उसका नाम क्या था वो भी मुझे दिखाओ। तो आपको पता है अगर मैं यहाँ पे डॉट नेम करता हूँ तो मुझे वो नेम मिल जाना है। तो मैं यहाँ पे बोलता हूँ simply let and video original name equals to, और जो वीडियो फाइल है उसके अंदर वो नेम है, बिल्कुल है। प्रॉब्लम इसमें एक आएगी, मैं आपको दिखाता हूँ वो प्रॉब्लम क्या है, लेकिन सबसे पहले हम लोग वो नेम यहाँ पे शो करवाते हैं। ओके, तो मैं काम करता हूँ उसके लिए यहाँ पर जो अपना क्या था मुझे देखना पड़ेगा, वीडियो नेम था क्या, वीडियो नेम था, उसको हम लोग कॉपी करते हैं और हम लोग अपनी स्क्रिप्ट के अंदर चलते हैं। और मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इसके अंदर आके let video name equals to document, वो एक शायद क्लास है तो query selector dot video name, okay बढ़िया। अब जो वीडियो नेम है उसको ब्लॉक कर दो, वीडियो नेम को आप लोग क्या कर दो, ब्लॉक, मतलब उसको दिखा दो यार, style dot display equals to, और मैं यहाँ पे इसको ब्लॉक कर दूंगा, मैं इसको यहाँ पे ब्लॉक कर दूंगा। हाँ, तो मैंने इसको यहाँ पर ब्लॉक कर दिया, बढ़िया है, सही है। तो आपको नेम दिखाई देगा, देखो ध्यान से, अगर मैंने इस पर क्लिक करा और मैंने इस पर क्लिक करा, ये देखो वीडियो नेम मुझे यहाँ पे देखने को मिल रहा है, सही है, ओके बढ़िया, नाइस। अब, अब सिंपल ऐसा करना है कि मुझे जो भी वीडियो नेम है उसके अंदर inner H T M L, spelling गलत है, inner H T M L equals to, और मैं बोल दूंगा इसके अंदर आके कि जो भी, अ, सबसे पहले मैं ऐसा बोलता हूँ यहाँ पे वीडियो एंड, अ, नेम, नाइस, और इसके अंदर आके जो भी अपना वीडियो ओरिजिनल नेम है वो मैंने यहाँ पे प्रॉपर शो करवा दिया। क्या होता है, क्या होता है, देखो ध्यान से, अगर मैंने इस पर क्लिक करा और क्लिक करने पे मैंने एक वीडियो चूज करा, ये देखो आप लोग बड़े हरामी हो बेटा, ठीक है, और यहाँ पर डॉट एम पी फोर आ रहा है। मैं चाहता हूँ कि एम पी फोर मुझे फॉर्मेट नहीं दिखना चाहिए, ओनली वीडियो का नेम दिखना चाहिए, मुझे फॉर्मेट से कोई मतलब नहीं है, मुझे इसको हटाना है। तो कैसे हटाओगे, मुझे पता है बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन देखो यार प्रैक्टिस होनी चाहिए इन चीज़ों पर, प्रैक्टिस होनी चाहिए। एक सिंपल सा तरीका हम लोग स्प्लिट मेथड यूज़ कर सकते हैं। अच्छा बिल्कुल, एक काम करते हैं, देखो मैं यहाँ पे बोलता हूँ let real name, real video name, okay equals to, मैं बोलता हूँ जो भी वीडियो ओरिजिनल नेम है उसके साथ मैं स्प्लिट मेथड यूज करूँगा। मुझे क्या हटाना, डॉट एम पी फोर, तो मैंने यहाँ पे बोल दिया डॉट एम पी फोर, ठीक है। उसके बाद में, उसके बाद में मैं यहाँ पे इसको ज्वाइन कर दूंगा। अब ये ज्वाइन स्प्लिट ये सब कुछ मैंने JavaScript इंटरव्यू सीरीज के अंदर बता रखा है, इसकी टेंशन आप लोग मत लो। और रियल वीडियो नेम को मैं क्या करूँगा, इसकी जगह सिंपली पेस्ट कर दूंगा, ठीक है, नाइस। अब क्या होता है, अब क्या होता है देखो, अब जैसे मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ, एक वीडियो चूज करता हूँ, ऑल राइट, वो वीडियो का नाम दिखाई दे रहा है मुझे, डॉट एम पी फोर नहीं दिखाई दे रहा है, सही है ना। तो ये चीज़ इस तरीके से भी करी जा सकती थी, बढ़िया। अब क्या करते हैं, अब जैसे मैं कन्वर्ट पे क्लिक करूँ तो वो कन्वर्ट हो जाए और उसके बाद में ऑडियो के अंदर कन्वर्ट होने पर प्ले एंड डाउनलोड का बटन आपको दिखाना है और फिर प्ले करवा देना है, डाउनलोड करवा देना है, इतना सा काम है। तो मैं एक काम करूँगा उसके लिए, मेन चीज़ हम लोग ऐसा करते हैं, देखो देखो अगर, अगर कोई कन्वर्ट पे क्लिक कर दे, अगर कोई कन्वर्ट पे क्लिक कर दे, कन्वर्ट बटन पे मैं एक इवेंट लिसन ऐड करता हूँ, मैं बोलता हूँ क्लिक, अगर कोई क्या कर दे, क्लिक कर दे, ठीक है। तो मैं सिंपल सा एक फंक्शन यहाँ पे बना रहा हूँ और मैं बोलूँगा कुछ ऐसा, मैं बोलूँगा कुछ ऐसा कि देखो मैं सिंपल एक यूआरएल बनाऊंगा। अब यार कुछ भी बना सकते हो आप लोग, वेरिएबल का नाम कुछ भी हो सकता है, मैं यूआरएल करके एक वेरिएबल का नाम बना रहा हूँ। मुझे यूआरएल कैपिटल में लिखना है, dot create object URL method को कॉल करना होगा। ओके ओके, मुझे एक सिंपल सा ऑब्जेक्ट यूआरएल क्रिएट करना है। अच्छा, किसका? वीडियो फाइल का। वीडियो फाइल क्या है? वीडियो फाइल बेसिकली आपको मैंने बताया था, यहाँ पे देखो याद आ रहा है कोड? ओके, तो वो वीडियो फाइल है। अच्छा, इसमें क्या मिला भाई? एक यूआरएल मिला अपने को, पक्का? बिल्कुल दिखाता हूँ आपको, आपको मैं दिखाता हूँ, आपको मैं दिखाता हूँ। चूज योर वीडियो पे क्लिक करता हूँ और मैं क्या करता हूँ, एक यहाँ पर मैंने वीडियो चूज कर लिया। अब जैसे मैं कन्वर्ट वाले बटन पे क्लिक करता हूँ, कंसोल में देखना, ये देखो आप लोग, यहाँ पर मुझे एक यूआरएल मिल रहा है, बड़े काम की चीज़ है। तो मैं क्या बोलूँगा, कुछ ऐसा ऐसा बोलूँगा, इफ एंड एल्स वाला पार्ट लिखो। सबसे पहले कंडीशंस के अंदर अगर नोट यूआरएल है, अगर यूआरएल नहीं मिला, अगर मेरे भाई यूआरएल नहीं मिला तो मैं बोलूँगा अलर्ट और क्या, प्लीज यही चीज़, यही चीज़, इसी को मैं सिंपल कॉपी कर लूँगा और कॉपी करके जस्ट मैं क्या करूँगा, पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। लेकिन अगर मिला, अगर मिला तो, तो एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, सबसे पहले आ, मैं यहाँ पर आके, यहाँ पर आके मैं इंडेक्स डॉट HTML पे चलूँगा एक बार। यहाँ पर जो प्ले डाउनलोड वाला है क्लास, इसको मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ और मैं स्क्रिप्ट डॉट जेएस के अंदर चलता हूँ और मैं प्ले एंड डाउनलोड का बटन अभी शो करूँगा। अगर मिला तो मुझे शो करना पड़ेगा, मतलब कन्वर्ट हो चुका है फिर वो। तो let play download equals to document dot query selector dot play download, simple simple, okay. अब जो प्ले डाउनलोड है, अब जो प्ले डाउनलोड है उसको मैंने सिंपल सा एक स्टाइल दे के डिस्प्ले ऐसा करना है कि उसको ब्लॉक कर दो, फिर उसको ब्लॉक कर दो, ठीक है। अगर ये नहीं हुआ, अगर ये नहीं हुआ तो इसको सिंपल कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दो और ब्लॉक की जगह नन कर दो। बढ़िया। तो क्या होता है देखो, ध्यान से देखो, चूज और वीडियो पे मैंने क्लिक करा, एक वीडियो मैंने लिया, जैसे कन्वर्ट पे क्लिक करा, प्ले एंड डाउनलोड का बटन मुझे देखने को मिला। सिंपल सी कंडीशन के मुताबिक ये काम हो रहा है, ठीक है, ओके। अब मैं क्या बोलता हूँ कि जैसे ही मैं प्ले वाले बटन पे क्लिक करूँ तो प्ले एक क्लास होगी, शायद प्ले वाले बटन पे क्लास दे रखी है प्ले, ओके। इसको JavaScript के अंदर क्या कर लो, गेट कर लो। कैसे गेट करना है, लेट प्ले बीटीएन करके एक सिंपल सा वेरिएबल बनाओ, equals to document dot query selector और इसके अंदर आके डॉट प्ले, ठीक है। वो क्लास को मैंने यहाँ पे प्रॉपरली गेट कर लिया। ओके जी, बढ़िया है, सही है। अब मैं लिखता हूँ जो भी प्ले बटन है उस पर मैं एक इवेंट लिसन अगेन करता हूँ, मैं बोलता हूँ अगर इस पर किसी ने क्लिक करा तो क्या करना है, अगर इस पे किसी ने क्लिक करा तो क्या करना है, ऑडियो को प्ले करना है। लेकिन ऑडियो कहाँ पे है, ऑडियो कहाँ पे है? तो मैं एक काम कर सकता हूँ JavaScript के अंदर, मैं क्या कर सकता हूँ, मैं बोल सकता हूँ लेट एक वेरिएबल ऑडियो equals to new audio. ये मतलब ऐसा मान लो कि मैंने HTML का टैग ही बनाया कुछ इस तरीके से लिख के। अच्छा हाँ दिखाता हूँ आपको, दिखाता हूँ आपको। अगर मैं कंसोल डॉट लॉग ऑडियो करता हूँ तो ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए गाइज आपकी, तभी ये चीज़ आपको समझ में आएगी अच्छे से। तो आप यहाँ पे देखो, ये देखो, एक बार पेज को अगेन रिफ्रेश करता हूँ, ये देखो ऑडियो का टैग ही तो है। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं सिंपल ऐसा करता हूँ कि इस ऑडियो के अंदर, इस ऑडियो के अंदर मैं एक काम ऊपर ही कर लेता हूँ। एक काम मैं बोलता हूँ इस ऑडियो के अंदर डॉट सोर्स, इसका जो भी सोर्स है इसके बराबर कर दो यूआरएल। अच्छा हाँ, कौन सा, ये वाला यूआरएल। ओके हम्म, तो इसके सोर्स के बराबर क्या हो चुका है, वो यूआरएल हो चुका है। ओके ठीक है, ठीक है, ये तो क्लियर है। ओके क्लियर है ना। अब देखो ध्यान से, मैं यहाँ पे बोलता हूँ जब भी मैंने प्ले बटन पे क्लिक करा तो ऑडियो को क्या कर दो भाई, प्ले कर दो भाई। क्या कर दो, प्ले मेथड होता ही है JavaScript के अंदर, प्ले कर दो। ओके होगा, बिल्कुल बिल्कुल होगा। लेट्स सी, लेट्स सी, देखो ध्यान से, कन्वर्ट करा, देखो ध्यान से सुनना, थोड़ा आवाज़ करता हूँ मैं इसकी वॉल्यूम करने,
बड़ा हरामी हो बेटा।
हाँ
बड़ा हरामी हो बेटा।
लेकिन प्ले जब हो रहा है तो यहाँ पर फिर पॉज आना चाहिए, ठीक है। और जब एंड हो जाता है वो जो भी ऑडियो है वो, तो उसके बाद में क्या होना चाहिए, यहाँ पे अगेन प्ले आ जाना चाहिए। गाइस ध्यान से सुनना मेरी बात। तो मैं क्या बोलूँगा, सिंपल सा एक वेरिएबल यहाँ पे बनाता हूँ, एक सिंपल सा वेरिएबल बनाता हूँ। मैं लिखता हूँ let played, let played equals to true. इसकी वैल्यू अभी के लिए ट्रू है, फॉल्स है, कुछ भी है, मैंने ट्रू बोल दिया, ठीक है भाई साहब, मैंने ट्रू यहाँ पे बोल दिया। मैं सिंपल सी अब यहाँ पे इफ और एल्स की कंडीशन लगाऊंगा, ठीक है। मैं बोलूँगा अगर नोट प्लेड है, अगर नोट प्लेड है तो क्या करो, इस ऑडियो को प्ले कर दो, इस ऑडियो को प्ले कर दो, ठीक है, बढ़िया। एक चीज़ और, और करेंगे, जो अपना प्ले बटन है, ये जो अपना play button, play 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 button है, उसके अंदर इनर HTML, और हम क्या करेंगे, बोलेंगे सिंपली पॉज। ओके नाइस, बढ़िया। और दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ ये है कि इसकी वैल्यू अभी ट्रू, एक काम करते हैं, इसकी वैल्यू यहाँ पे फॉल्स करते हैं, फॉल्स करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर इस प्लेड की वैल्यू क्या करते हैं, ट्रू कर देते हैं। तो इस प्लेड की वैल्यू हम लोग क्या कर देते हैं भाई, ट्रू कर देते हैं। नाइस, बढ़िया। उसके बाद में यही कोड अगेन कॉपी करते हैं और यहाँ पर पेस्ट करते हैं, चीज़ें ऑपोजिट कर देते हैं। लेट्स सी प्ले हो जाएगा और लेट्स सी यहाँ पर, अ, फिर पॉज हो जाएगा, ठीक है, ओके। और यहाँ पर मैं सिंपली फॉल्स कर दूंगा। ओके नाइस। और ये जो ऑडियो प्ले है इसको हटा देते हैं एक बार, एक बार इसको टेस्ट करते हैं कि क्या हाल है इसका। तो मैं एक वीडियो यहाँ पे चूज़ करता हूँ और मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर ये करता हूँ, ठीक है, और कन्वर्ट पे क्लिक करते हैं, नाइस। और मैं यहाँ पे प्ले पे क्लिक करता हूँ,
मजा नहीं आ रहा है।
देखो पॉज यहाँ पे आया, और अप्लाई है।
मजा नहीं आ रहा।
बढ़िया बढ़िया। अब एक काम और कर लेते हैं साथ ही साथ, हम बोलते हैं कि अगर ऑडियो अगर ऑडियो पे हम लोग एक इवेंट लिसन करें, हम बोले एक इवेंट अगर वो एंडेड हो जाता है, अगर वो एंडेड हो जाता है तो मैं सिंपल सा क्या काम करता हूँ, एक सिंपल सा काम ये करता हूँ कि देखो यार अगर एंडेड हो चुका है तो ये कोड चलेगा, फिर ये कोड चलेगा और इसको मैं सिंपली पेस्ट यहाँ पे कर दूंगा, ठीक है। लेट्स सी। अब अगर मैं यहाँ पर एक वीडियो को चूज करता हूँ और मैं आ, लिखता हूँ बड़े हरामी हो बेटा, ठीक है, इस वाले वीडियो को मैंने चूज करा और जैसे मैं कन्वर्ट वाले बटन पे क्लिक करता हूँ,
बड़े हरामी हो बेटा।
ये देखो जब एड हुआ तो ऑटोमेटिक प्ले आ चुका है।
बड़े हरामी हो बेटा।
बढ़िया यार, बढ़िया, नाइस, ये चीज़ अपनी हो चुकी है। अब आपके लिए मैं एक सिंपल सा टास्क यहाँ पे छोड़ता हूँ। अगर कोई डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करता है, अगर कोई बंदा डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करता है तो ड्राइव के अंदर उस ऑडियो को आपको डाउनलोड करवाना है। ये काम मैं आप पे छोड़ता हूँ और मुझे पता है आप ये करोगे। सोर्स कोड की टेंशन मत लेना, वो है डिस्क्रिप्शन के अंदर, वो है डिस्क्रिप्शन के अंदर, ठीक है। ओके नाइस, मुझे पता है इसे आप लोग बिल्कुल करोगे, कुछ नहीं करना, बहुत सिंपल सा काम है, आपके पास ब्लॉब है, आराम से इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। ठीक है, अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताना कि भैया हो नहीं रहा है, आप बताई दो, तो मैं इस पर एक वीडियो अलग से बना दूंगा, ठीक है। तो बाय गाइज, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys watching this video, bye bye.